दनबाज लेके बरोडा थाना छेतर डूम्रा फुलाडी टार मुर्ख मार्ग इसीद मांदरा में बीसी सल एरिया वन अंतरगत संचालित खेमकार ट्रांसपोर्टिंग कमपनी की हाइवा वाहन ने वाइक सवार सिक्छक लखन महतों को अपनी चपेट में ले लिया घटना में बाइक सवार की दर्धनाक मौत घटना असल पर ही हो गए वाहन ड्राइबर उपजालक घटना के बाद फरार हो गए दुर घटना के बाद मौकी पर अत्वान ये लोग चमा हो गए मिर्तक पिपरा टांड का रहने वाला है गटना की जानकारी पाकर मिर्तक की परिजन गाउंवाले मौकी पर पहुँच, मौकी सड़क को आगजनी कर जाम कर दिया सुचना पाकर बरोड़ा पुलिस मौकी पर पहुँची, सड़क जाम की ये लोगों को समझाने का प्रयास किया लेकिन आक्रोशित ग्रामिन, मौजा और कारवाई की मांग पर अड़े रहें लगभग पांच गहंटे तक सड़क जाम रखा देर रात वारता के बाद सड़क जाम हटाया गया हाईवा बाहन को पुलिस जफ्द कर ली सौ को पोश्मार्टम के लिए भेज दी जिसके बाद देर रात सड़क जाम को हटाया गया सौ को पुलिस कबजे में लीकर पोश्मार्टम के लिए भेजी वहीं बरोरा थाना प्रफारी नंदू पाल ने बताया कि सड़क दुर्खटना में हाईवा बाहन की चपेट में आने से बाइक सवार सिच्छक की मात हो गए मिर्तक परिजन के साथ वारता में मुआवजा देने पर सामती के बाद सड़क जाम को हटाया गया हाईवा बाहन को जबत कर सौ को पुश्मार्टम के लिए भेजिया गया है करस्ена हे झालप में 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 करस्त 세AST झालप मां के अप 18 42 mm के बाहने के पर आद सही सिच्पक क तर कि graph है कर आद थैंफ techn слова vertex य데 найти झालोख बादी के तर यीवाम एक शड़क दुरगाटना की घटना गटी थी जिसमें एस्पोर्ट बेथ एक ब्रिक्तिका हो गया था इसमें काफी प्रयास के बाद हम लोगों ने बारता कर उनके फैमिली को मुखजा का पस्ताव देकर जाम को क्लियर कराया इस गाड़ी से गाड़ी से हुआ था हाइवा ग करे बारता का लाइब?